नमस्ते फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel for you only में। जैसे कि आप सबको पता है कि TPSC ने एलडीसी का रिक्रूटमेंट जारी किया है, जिसका ऑनलाइन फॉर्म फिलअप 7 दिसंबर से स्टार्ट हो चुका है। अगर आप लोगों को इस रिक्रूटमेंट के बारे में नहीं पता है तो इसके रिगार्डिंग मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड किया है। उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, आप वहां से क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में इसका ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करना सिखाऊंगी आप लोगों को, बने रहिएगा इस वीडियो में। उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। सबसे पहले आपको TPSC के ऑफिशियल वेबसाइट में आना है। इस पेज का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप वहां से क्लिक करके डायरेक्टली इस पेज को ओपन कर पाएंगे। यहाँ लेफ्ट साइड में ऑनलाइन एप्लीकेशन का ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर क्लिक करना है। तो यहाँ आपको करंट रिक्रूटमेंट ओपनिंग दिखाई देगा, मतलब जितने भी रिक्रूटमेंट है वेबसाइट में चल रहा होगा वो दिखाई देगा। जैसे कि यहाँ दो ऑप्शन दिखाई दे रहा है, एक है एलडीसी और दूसरा है सुपरवाइज़र। इस वीडियो में हम एलडीसी का ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करना सिखाएंगे। तो पहले वाले ऑप्शन में जो अप्लाई here है उस पर क्लिक करेंगे। अगर आपने पहले से ही TPSC का रजिस्ट्रेशन करके रखा है तो यहाँ ऊपर कैंडिडेट लॉगिन में क्लिक करके वहाँ से आप यूज़र नेम और पासवर्ड डालकर लॉगिन कर पाएंगे। और अगर आप फर्स्ट टाइम इस वेबसाइट में रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो यहाँ कैंडिडेट नेम, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डालकर जनरेट ओटीपी पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। उस ओटीपी को यहाँ पर टाइप करके सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद यहाँ लिखा गया है user name is your email ID, password has been email to you on your registered email. मतलब आपका यूज़र नेम आपका ईमेल आईडी है और पासवर्ड आपके ईमेल पर सेंड किया गया है, आप वहां से देख सकते हैं। तो यहाँ आपको अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन भरना है। तो पहले आपको अपना फर्स्ट नेम लिखना है, उसके बाद मिडिल नेम और उसके बाद लास्ट नेम लिखना है। उसके बाद फादर नेम और मदर नेम लिखना है। उसके बाद आपको जेंडर सिलेक्ट करना है, मेल है या फीमेल। उसके बाद है मदर टंग, यहाँ आप जिस भी लैंग्वेज से बात करते हैं वो सिलेक्ट करना है। उसके बाद अपना डेट ऑफ बर्थ देना है।
डेट ऑफ बर्थ भरने के बाद यहाँ आपका एज शो करेगा ऑटोमेटिकली। उसके बाद में मैरिटल स्टेटस में आप मैरिड हो या अनमैरिड वॉच सिलेक्ट करना है। उसके बाद है त्रिपुरा रेसिडेंस डिटेल्स। यहाँ आप त्रिपुरा के रेसिडेंट हैं तो यस करना है और अगर आप त्रिपुरा के बाहर से हैं तो नो करना है। उसके बाद पीआरटी नंबर पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देगा। अगर आपके पास पीआरटीसी है तो पीआरटी नंबर को सिलेक्ट करेंगे और अगर आपके पास पीआरटीसी नहीं है, आपने अप्लाई किया है तो अप्लाई फॉर को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ मेरे पास ऑलरेडी पीआरटीसी है तो मैं पीआरटी नंबर को सिलेक्ट करूँगी। यहाँ आपको अपना पीआरटीसी नंबर टाइप करना है। उसके बाद पीआरटीसी इशूइंग डिस्ट्रिक्ट आपको देना है और उसके बाद पीआरटीसी इशू डेट देना है। ये सब आपको आपके पीआरटीसी सर्टिफिकेट में देखने को मिलेगा। उसके बाद आइडेंटिटी डिटेल्स में अगर आपके पास आधार कार्ड है तो यहाँ यस करेंगे, नहीं तो नो करेंगे। मैं यहाँ यस करूँगी। उसके बाद यहाँ आपको अपना आधार नंबर देना है। उसके बाद नेम ऑन आधार में आपके आधार कार्ड में जो नाम है वैसा ही यहाँ आपको देना है। यहाँ एक और बात, अगर आपके आधार कार्ड में आपका नाम को लेकर कोई भी मिस्टेक है तो आप यहाँ पर आधार कार्ड का डिटेल्स मत भरना, नहीं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट भी हो सकता है। उसके बाद यहाँ आपको अपना कैटेगरी सिलेक्ट करना है। आप कौन से कैटेगरी से बिलोंग करते हैं वो सिलेक्ट करना है। अगर आप जनरल हैं तो जनरल को सिलेक्ट करना है, एससी है तो एससी को, और अगर एसटी है तो एसटी को सिलेक्ट करना है। उसके बाद सब कैटेगरी रिजर्वेशन में अगर आप फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं तो यहाँ से आप अपना कैटेगरी सिलेक्ट करेंगे, नहीं तो नो कर देंगे। सब फिलअप करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद एक नया पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको अपना एड्रेस डिटेल्स भरना है। यहाँ आपका अपना हाउस नंबर या विलेज या आपका टाउन टाइप करना है। उसके बाद पोस्ट ऑफिस देना है। उसके बाद पुलिस स्टेशन देना है। उसके बाद सिटी नेम पे आप कौन से सिटी से हो वो देना है। उसके बाद आपके एरिया का पिन कोड टाइप करना है। उसके बाद आपका स्टेट सिलेक्ट करना है और उसके बाद आपका डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है। सब डिटेल्स देने के बाद आप सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपका फिजिकल स्टैंडर्ड मांगी गई है, तो यहाँ पर आपका हाइट कितना सेंटीमीटर है वो देना है। उसके बाद चेस्ट कितने सेंटीमीटर है वो देना है। उसके बाद आपको अपना वेट कितना केजी है वो देना है। उसके बाद ब्लैक लिस्ट डिक्लेरेशन में आपको कुछ भी नहीं करना है, सीधा सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है।
उसके बाद आपको अपना क्वालिफिकेशन डिटेल्स भरना है। क्वालिफिकेशन टाइप में आपका मैक्सिमम क्वालिफिकेशन सिलेक्ट करेंगे। रिजल्ट टाइप में आप पास सिलेक्ट करेंगे। मार्क्स टाइप में आपका मार्क्स सीजीपीए में है तो सीजीपीए सिलेक्ट करेंगे। ग्रेड में है तो ग्रेड सिलेक्ट करेंगे और परसेंटेज में है तो मार्क्स सिलेक्ट करेंगे। मैं यहाँ मार्क्स सिलेक्ट करूँगी। उसके बाद यहाँ आउट ऑफ में आपका जो एग्ज़ाम था वो टोटल कितने मार्क्स का था वो देना है और मार्क्स ऑब्टेन में आपको कितना मार्क्स मिला है वो देना है। स्टेट में आपने कौन से स्टेट से पढ़ाई किया है उस स्टेट को सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ आपने कौन से बोर्ड से एग्ज़ाम दिया है उस बोर्ड को सिलेक्ट करेंगे। सब भरने के बाद ऐड पे क्लिक करना है। सॉरी, यहाँ ब्रांच और स्ट्रीम में आपने कौन से स्ट्रीम से पढ़ाई किया है वो टाइप करना होगा। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। यहाँ वर्क एक्सपीरियंस में आपका कोई वर्क एक्सपीरियंस है तो यहाँ पर यस कर देंगे। यस करने के बाद आपको यहाँ पर आपका वर्क डिटेल्स भरना होगा। मैं यहाँ नो कर दूँगी। नो करने के बाद आपको सेव पे क्लिक करना है। अभी यहाँ आपको अपना फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करना होगा। यहाँ आपका जो फ़ोटो है वो 32 से 100 केबी के अंदर होना चाहिए और सिग्नेचर जो है वो 20 से 50 केबी के अंदर होना चाहिए। और फ़ोटो और सिग्नेचर जो है वो जेपीजी या जेपीजी या फिर पीएनजी फॉर्मेट में होना चाहिए। तो मैंने यहाँ पहले से अपना फ़ोटो सिग्नेचर को एडिट करके रखा है तो मैं जल्दी से अपलोड कर देती हूँ। अपलोड करने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। यहाँ सिलेक्ट पोस्ट पर आपको एलडी असिस्टेंट सिलेक्ट करके सेव एंड नेक्स्ट करना है। सेव एंड नेक्स्ट करते ही यहाँ पर क्वालिफिकेशन दिखाई देगा। यहाँ आपने ट्वेल्थ क्लास जो है वो किस स्ट्रीम से पास किया है वो सिलेक्ट करना है। उसके बाद टेक्निकल क्वालिफिकेशन में आपको knowledge of typing in computer select करना है और सेव एंड नेक्स्ट करना है। यहाँ अपना प्लेस टाइप करना है, मतलब आप कौन से जगह से इस फॉर्म को फिलअप कर रहे हैं वो टाइप करना है। सेंटर प्रेफरेंस में आप कौन से जगह पर एग्ज़ाम देना चाहते हैं वो सिलेक्ट करना है। उसके बाद अब आपने यहाँ पर जो भी डिटेल्स भरा है उसको एक बार चेक कर लेना। उसके बाद आपको two hundred thirty five point forty rupees pay करना होगा। आप यहाँ पर पेमेंट मोड जो है वो डेबिट कार्ड से भी कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से भी कर सकते हैं, यूपीआई से भी कर सकते हैं या फिर वॉलेट से भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ यूपीआई को सिलेक्ट करूँगी और आई हेयरबाय डिक्लेयर पर टिक करके पे नाउ पे क्लिक करती हूँ। यहाँ एग्री एंड पे पर क्लिक करना है। तो मैं यहाँ जल्दी से अपना यूपीआई आईडी टाइप करके पे कर देती हूँ।
तो यहाँ मेरा पेमेंट जो है वो सक्सेस हो गया है। यहाँ आप प्रिंट एप्लीकेशन में क्लिक करके अपना जो एप्लीकेशन है उसको प्रिंट आउट कर सकते हैं या फिर सेव भी कर सकते हैं। तो बस इतना ही था आज के इस वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। धन्यवाद।